नमस्कार, जय हिंद। मैं B S Dangi Satyadhi Sharma classes परिवार की ओर से आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करता हूं। प्यारे दोस्तों, आज हम पढ़ने वाले हैं संस्कृत भाषा को, संस्कृत विषय को, जो आपके लिए वर्ग तीन की परीक्षा में महत्वपूर्ण भूमिका निभाने वाला है। प्यारे दोस्तों, अगर आप CTET की एग्ज़ाम देने वाले हैं, आप यूपीटेट की एग्ज़ाम देने वाले हैं, या एचटेट या MPTET या यूपीटेट की एग्ज़ाम देने वाले हैं और आपने द्वितीय भाषा के अंतर्गत अगर संस्कृत विषय का चयन किया है तो बिल्कुल मैं आपके लिए ही यहाँ पर आया हुआ हूँ। प्यारे दोस्तों, आज हम बात करेंगे संस्कृत के प्रारंभ की, संस्कृत के इतिहास की, संस्कृत के व्यवस्थित रूप की, संस्कृत के पूरी तरह से परिमार्जित एवं परिष्कृत रूप की कि आखिर क्या होता है इसमें। आगे हम पढ़ने की शुरुआत करें उससे पहले कुछ बातें मैं आपसे करना जो है जरूरी समझता हूँ। प्यारे दोस्तों, संस्कृत के जो पाठ्यक्रम की बात हम करें तो आप सभी को पता है कि इसमें गद्य और पद्य की महत्वपूर्ण भूमिका रहने वाली है। यहाँ तक हम देखें तो हमने गद्य और पद्य के संबंध में जो कुछ भी अभी तक ज्ञान प्राप्त किया है वो हमारे लिए कितना पर्याप्त है, ये अपने आप से आपको प्रश्न करना ही पड़ेगा। दोस्तों, अगर आप गद्य और पद्य का अर्थ करना चाहते हैं और उनके प्रश्न बनाना चाहते हैं तो पहले आपको संस्कृत का प्रारंभिक ज्ञान होना बहुत ज़रूरी है। लेकिन अधिकतर बच्चे क्या करते हैं, वो सोचते हैं कि गद्य और पद्य तो आते हैं, यहीं पढ़ लेते हैं, और वो प्रारंभिक चीज़ों को नहीं समझते। जब तक आपको प्रारंभिक चीज़ें समझ में नहीं आएंगी तब तक आप गद्य और पद्य का अर्थ नहीं कर पाएंगे, और अर्थ नहीं कर पाएंगे तो आप, सीधी सी बात है, आप प्रश्नों का उत्तर भी नहीं दे पाएंगे। तो दोस्तों, आज की क्लास हम संस्कृत के प्रारंभिक रूप से करेंगे कि आखिर कैसे संस्कृत आई, क्या इसका इतिहास रहा, क्या इसका अर्थ होता है, ये हम सब आपके साथ मिलकर पढ़ने वाले हैं। तो दोस्तों, संस्कृत की शुरुआत हम कर रहे हैं। सबसे पहले तो हम देखें कि संस्कृत जो है इसका अर्थ क्या होता है, ये बने किससे है। दोस्तों, ये जो शब्द है संस्कृत, ये दरअसल दो शब्दों से मिलकर बना है, एक है सम और एक है कृत। लेकिन इसको और व्यापक कर दे तो ये किससे बना है, ये बना है यहाँ पर सम धन कृ धन इक्त प्रत्यय। अब ये इक्त प्रत्यय क्यों आया, कैसे आया, ये आपको पढ़ने को मिलेगा जब हम प्रत्यय प्रकरण पढ़ेंगे तब। और इक्त प्रत्यय लगने के बाद क्या हुआ ये हम देखेंगे। संस्कृत की बात हम कर रहे हैं, सम धन कृ धन इक्त प्रत्यय से मिलकर बना है संस्कृत। लेकिन संधि अगर मैं करता हूं तो वहां पर संधि होती है सम धन कृत, जबकि यहां पर मैं व्यवस्थित रूप से पूरा पूरा तोड़ने पर पा रहा हूं कि इसमें सम उपसर्ग है, कृ धातु है और इक्त प्रत्यय है।
सामान्य अर्थ होगा सबको समान कर देने वाली ही संस्कृत होती है। लेकिन इसका मूल अर्थ क्या होगा? मूल अर्थ है संस्कृत का अर्थ होता है, संस्कृत का अर्थ है यहाँ पर संस्कृत शब्द का अर्थ है, संस्कृत शब्द का अर्थ की बात हम करें तो इसका अर्थ निकल कर आता है सामान्य शब्दों में अर्थ निकलेगा इसका शुद्ध, परिष्कृत, परिष्कृत एवं परिमार्जित, एवं परिमार्जित। अर्थात जो सबसे शुद्ध है, सबसे परिष्कृत है, जो सबसे वास्तविक रूप में देखा जाए तो मूल रूप में है, सबसे व्यवस्थित रूप में है, वही क्या है? संस्कृत है। संस्कृत का अर्थ ही क्या होता है? शुद्ध, परिष्कृत एवं परिमार्जित। अर्थात जो सबसे शुद्ध भाषाई रूप है वही संस्कृत है। संस्कृत भाषा को सभी भाषाओं की जननी भी कहा जाता है, इसे सभी भाषाओं की जननी कहा जाता है। आगे हम देखें कि भाई संस्कृत में हम पढ़ रहे हैं, संस्कृत का अर्थ तो हमने देखा कि शुद्ध एवं परिष्कृत भाषा ही क्या है? संस्कृत भाषा है। दोस्तों संस्कृत भाषा की बात करें तो इसके संबंध में सबसे पहले कौन सा ग्रंथ लिखा गया था, सबसे पहले किस आचार्य ने बताया था? तो हम बात करते हैं सबसे पहले जो ग्रंथ लिखा गया था अष्टाध्यायी नामक ग्रंथ लिखा गया था। अष्टाध्यायी ये ग्रंथ लिखा गया था। इस ग्रंथ की हम बात करेंगे, ये ग्रंथ लिखा था महर्षि, महर्षि पाणिनि के द्वारा। महर्षि पाणिनि के द्वारा ये ग्रंथ लिखा गया था। महर्षि पाणिनि ने ग्रंथ लिखा है अष्टाध्यायी। ये अष्टाध्यायी विश्व का प्रथम व्याकरण ग्रंथ माना जाता है। प्रथम व्याकरण ग्रंथ इसी अष्टाध्यायी को माना जाता है। इसमें कुल आठ अध्याय हैं। जी हाँ दोस्तों, इसमें कुल कितने अध्याय हैं? आठ अध्याय इसमें हैं। इस आठ अध्याय के कारण ही इसका क्या नाम दिया गया? आठ अध्याय के कारण ही इसे हमने अष्टाध्यायी कहा है। आठ अध्याय इसमें शामिल किए गए हैं, इसलिए इसको हम कहते हैं अष्टाध्यायी। विश्व का प्रथम व्याकरण ग्रंथ है। दोस्तों इसमें लगभग तीन हजार नौ सौ अठहत्तर सूत्र हैं। जी हाँ, कितने सूत्र हैं? तीन हजार नौ सौ अठहत्तर सूत्र हैं। विश्व का पहला व्याकरण ग्रंथ है, आठ अध्याय है, तीन हजार नौ सौ अठहत्तर सूत्र है। और लिखने वाले कौन है? लिखने वाले महर्षि पाणिनि। इन्हें व्याकरणाचार्य भी कहा जाता है, इन्हें व्याकरण ग्रंथ का रचयिता भी कहा जाता है। तो संस्कृत व्याकरण लिखने का काम सबसे पहले किसने किया है? महर्षि पाणिनि ने। किसने किया है? महर्षि पाणिनि के द्वारा।
दोस्तों, संस्कृत भाषा में तीन मुनि माने जाते हैं, त्रिमुनि माने जाते हैं संस्कृत भाषा में, और तीनों जो है अपना अपना महत्वपूर्ण योगदान इसमें देते हैं, महत्वपूर्ण योगदान यहाँ पर देते हैं। लेकिन सबसे पहले बात करें तो महर्षि पाणिनि, इन्हें व्याकरणाचार्य भी कहा जाता है, इन्हें कहा जाता है व्याकरणाचार्य। व्याकरणाचार्य की श्रेणी में इनको रखा जाता है। जी हाँ दोस्तों, बात हम कर रहे हैं महर्षि पाणिनि की। महर्षि पाणिनि को कहा जाता है व्याकरणाचार्य, और संस्कृत शब्द का जो अर्थ बना वो है शुद्ध एवं परिष्कृत। तो दोस्तों, हमने अभी तक जाना कि संस्कृत का अर्थ क्या है, शुद्ध रूप, और इसको सबसे पहले व्याकरण लिखने वाले जो वो कौन है, वो है महर्षि पाणिनि। अब आगे हम बढ़ते हैं, आगे की बातों पर हम विचार करते हैं। इसके तीन मुनि माने जाते हैं। सबसे पहले हमने बात की महर्षि पाणिनि की, इन्हें कहा जाता है व्याकरणाचार्य। उसके बाद हम बात करेंगे महर्षि पतंजलि की, इन्होंने महाभाष्य नामक ग्रंथ लिखा था, इन्हें कहा जाता है भाष्यकार। उसके बाद महर्षि कात्यायन की बात की जाती है, उन्हें वर्तिक ग्रंथ लिखा था, इसीलिए उनको वर्तिककार भी कहा जाता है। ज़्यादा हम और इसको उलझन में नहीं डालेंगे और सीधे हम सामान्य परिचय के बाद सीधे अपने मूल टॉपिक पर आते हैं। प्यारे दोस्तों, जब संस्कृत व्याकरण की बात की गई या जब संस्कृत व्याकरण की रचना की गई तो किन परिस्थिति में की गई, ये हमें थोड़ा समझना पड़ेगा। दोस्तों, जब प्रकृति में सब कुछ एक तरह से यूं कहें कि एक तरह से किसी प्रकार का यूं कहें कि आनंद नहीं था, किसी प्रकार के शब्दकोश का व्यवस्थित रूप नहीं था, तो बताया ये जाता है कि महर्षि पाणिनि के द्वारा भगवान शिव की लंबे समय तक प्रति जो है तपस्या की गई। भगवान शिव की तब जब लंबे समय तक तपस्या की गई तो भगवान शिव की बताया जाता है लंबे काल तक प्रतीक्षा करने के बाद भगवान शिव ने महर्षि पाणिनि को दर्शन दिए और महर्षि पाणिनि को जब दर्शन दिए तो उनसे पूछा गया कि आप क्या चाहते हैं, तो उनके द्वारा अपनी जो समस्या थी उनका वर्णन किया गया और बताया जाता है कि महर्षि पाणिनि की तपस्या से प्रसन्न होकर भगवान शिव ने चौदह बार डमरू बजाया था। अब उनके पास डीजे तो था नहीं, उन्होंने चौदह बार जो है डमरू बजाया था। और जब डमरू जब बजाया गया, जब डमरू को बजाया तो चौदह बार में निकले चौदह महेश्वर सूत्र। भगवान शिव के डमरू से निकलने के कारण ही उन्हें माहेश्वर सूत्र कहा गया और यही महेश्वर सूत्र शिव सूत्र कहलाए और यही शिव सूत्र चतुर्दश सूत्र कहलाए और इन्हीं महेश्वर सूत्र से निर्माण हुआ हिंदी वर्णमाला का, सॉरी संस्कृत वर्णमाला का। संस्कृत वर्णमाला का निर्माण हुआ उन चौदह महेश्वर सूत्र से। ये चौदह महेश्वर सूत्र हम आपके सामने लिखने वाले हैं, हम पढ़ने वाले हैं और इनको व्यवस्थित रूप से समझने वाले हैं।
दोस्तों, अगर आप संस्कृत व्याकरण को समझना चाहते हैं, वर्णमाला समझना चाहते हैं, संधि समझना चाहते हैं, समास समझना चाहते हैं, तो आपको सबसे पहले माहेश्वर सूत्र याद करना पड़ेगा। और जब तक ये याद नहीं कर पाएंगे आप बीच में अधर में ही लटकते रहेंगे। तो आइए हमारे साथ हम बात करते हैं माहेश्वर सूत्र की। जी हाँ दोस्तों, आज हम देखेंगे यहाँ पर माहेश्वर सूत्र। माहेश्वर सूत्र को हमने एक और नाम से दिया है, या आपके सामने अभी बोला है, माहेश्वर सूत्र को हमने शिव सूत्र भी कहा है। कहाँ से उत्पन्न हुए हैं ये? भगवान शिव के डमरू से उत्पन्न हुए थे, इसलिए इनको हमने कहा है माहेश्वर सूत्र। माहेश्वर सूत्र की संख्या कितनी है? चौदह, इसलिए इनको हमने कहा चतुर्दश सूत्र। देखिए कौन कौन से सूत्र थे ये। सबसे पहले सूत्र की अगर हम बात करें तो सबसे पहला सूत्र है अ ई उ ण। दूसरा सूत्र है री ल क। तीसरा सूत्र है ए ओ अंगा। चौथा सूत्र है ऐ औ च, हलंत इसमें लगेगा। पांचवा सूत्र है ह य व र ट। छठा सूत्र है ल ण। सातवां सूत्र है य म अंग य ण न म। जो पहली बार पढ़ेंगे समस्या तो आएगी, समझना तो उसको पड़ेगा, दिक्कतें तो होंगी, लेकिन पढ़ना तो पड़ेगा। अब हम देखते हैं सूत्र नंबर सूत्र नंबर आठ की हम बात कर लेते हैं। सूत्र नंबर आठ क्या है? जी हाँ, झबई। सूत्र नंबर आठ एक बार हम चेक कर लेते हैं। सूत्र नंबर आठ हमारा क्या रहेगा? झबई। जी हाँ दोस्तों, सूत्र नंबर आठ पर झबई है। मुझे भी कभी कभी कंफ्यूजन की स्थिति बन जाती है, ऐसा कोई दिक्कत नहीं है, आपको याद रखना है। नौवें नंबर पर है घड़धस, घड़ घ ढ ध स। नंबर दस पर है ज ब ग ड द श। नंबर ग्यारह पर है ख, फ, छ, ठ, थ, च, ट, त, व। नंबर बारह पर है क, प, य। नंबर तेरह पर है श, स स, र। नंबर चौदह पर है हल। नंबर चौदह पर क्या है? हल। तो दोस्तों हम देख पा रहे हैं कि यहाँ बोर्ड पर जो लिखे हैं ये कितने सूत्र हैं? ये है चौदह सूत्र, और यही चौदह सूत्र जो है ये बनेंगे संस्कृत व्याकरण का आधार। संस्कृत व्याकरण का क्या बनेंगे यहाँ पर? आधार बनेंगे। इन्हें हम माहेश्वर सूत्र कहते हैं, माहेश्वर सूत्र या शिव सूत्र इनको हम कहते हैं। तो दोस्तों महेश्वर सूत्र जो है ये बहुत ही काम की चीज़ है, इसीलिए मैंने इसको यहाँ पर पहले लेक्चर में फोकस किया है, क्योंकि वर्णमाला यहाँ से समझेंगे आप तो बहुत ज़्यादा अच्छी तरह समझ में आएगी, और अगर हम इसमें आ, बाद में हम इनको पढ़ते हैं तो थोड़ी बहुत दिक्कत यहाँ पर बढ़ सकती है। सबसे पहले एक बार अब वीडियो देख रहे हैं साथ साथ तो मेरे साथ बोलना है आपको। सबसे पहले बोलिए आ ई ऊ ण, आ ई ऊ ण, री र क, ए ओ ङ, ऐ औ च, ह य व र ट ल ण, नमंगणम। सीधे बोले इसको नमंगणम, यमंगणम क्या हो जाएगा? यमंगणम। आगे झ भ य घ ढ ध स, ज ब ग ड द स, ख फ छ ठ त छ ट त व, क प य श स स र ह ल। मैंने साथ में लिख दिया हल। दोस्तों ये सूत्र है, जब आप इसको अच्छी तरह पढ़ लेंगे तो स्पीड आपकी कैसे बढ़ेगी ये भी देखिए। आयुण अयुण रिलेक्ट एवोंग आयोच हयवरट लण नमंगणम जबई घड़धस जबगड़धस खप छट थ छट तव कपई सशर और हल। ये चौदह आपकी स्पीड में जब तक ऐसे नहीं आएंगे तब तक याद करना है, तब तक करना है। अब कुछ बच्चों को ऐसा लग रहा होगा कि भाई ये है क्या, लिखवा दिया आपने, इसमें करना क्या है। भाई दोस्तों ये वर्णमाला का आधार है। महेश्वर सूत्र जो होते हैं यहीं से बनती हमारी वर्णमाला। और कैसे दोस्तों देखिए, सूत्र नंबर एक पर आइए। सबसे पहले सूत्र नंबर एक पर आए, आ ई उ ण। फिर नंबर दो पर है री ल क। यही एक काम कीजिए, सभी सूत्र पर जाइए। आपको हर सूत्र के अंत में क्या दिखाई दे रहा है? हलंत। कुछ बातें जो जानना जरूरी है आपको नोट भी कर लेना है। सभी सूत्र के अंतिम वर्ण पर क्या दिखाई दे रहा है आपको? हलंत।
तो सीधा मतलब ये कि हलंत वाला जो वर्ण है उसको सिर्फ बोला जाता है, गिना नहीं जाता। जैसे मैं कह दूं कि अयुण प्रत्याहार या अक प्रत्याहार में कितने वर्ण हैं। प्रत्याहार का मतलब होता है संक्षिप्त कर देना, सीमित कर देना। मैंने बोला अक प्रत्याहार में कितने वर्ण हैं, तो आप क्या करेंगे, एक दो तीन, इसे नहीं गिनेंगे, चार पांच। कितने वर्ण हैं अक प्रत्याहार में? पांच वर्ण। मैंने कह दिया इक प्रत्याहार में कितने वर्ण हैं, एक दो तीन चार। ये होते प्रत्याहार। प्रत्याहार यहां से लेके यहां तक हो सकते हैं। बयालीस पद जो है मूल प्रत्याहार माने जाते हैं। तो दोस्तों प्रत्याहार का अर्थ है संक्षिप्त कर देना, सीमित कर देना। बयालीस प्रत्याहार टोटल माने जाते हैं। अब थोड़ा हम इनको समझते हैं। सबसे पहली बात, जो भी शिवसूत्र है इनके हर सूत्र का अंतिम वर्ण में क्या लगा हुआ है? हलंत लगा हुआ है। इनको गिना नहीं जाता, बोला जाता है। नंबर दो, बात करते हैं ऐसा कौन सा वर्ण है, ऐसा कौन सा वर्ण है जो माहेश्वर सूत्र में दो बार आया है। आपके सामने है सूत्र, ऐसा कौन सा वर्ण है जो माहेश्वर सूत्र में दो बार आया है। जी हाँ दोस्तों, कौन सा दिखाई दे रहा है आपको? आप ध्यान से देखिए कौन सा है। तो ऐसा वर्ण है आपका कौन सा? हाँ, कौन सा वर्ण है जो माहेश्वर सूत्र में दो बार आया है? तो ये वर्ण कौन सा हमारा? हा। हा एकमात्र ऐसा वर्ण है जो दो बार आया है। अगर आपसे प्रश्न पूछा जाता है कि कौन सा वर्ण माहेश्वर सूत्र में दो बार आया, तो आया हा। नंबर दो की बात करते हैं, ऐसा कौन सा वर्ण है या ऐसा कौन सा हलंत वर्ण है जो माहेश्वर सूत्र में दो बार आया है? पॉइंट को ध्यान से सुनेंगे। ऐसा कौन सा हलंत वर्ण है जो माहेश्वर सूत्र में दो बार आया है? तो माहेश्वर सूत्र में ऐसा कौन सा हलंत वर्ण दिखाई दे रहा है आपको? वो सूत्र है णा, वो है वर्ण आपका णा। ये भी णा है, ये भी णा है, इसमें भी हलंत है, इसमें भी हलंत है, जबकि हा बिना हलंत वाला है। णा वर्ण कितनी बार आया है? दो बार। अगर एग्जाम में प्रश्न आता है कि वह कौन सा हलंत वर्ण है जो माहेश्वर सूत्र में दो बार आया है, तो णा। अगर प्रश्न आए कि कौन सा वर्ण दो बार आया है, तो आएगा हा। ये दो सामान्य प्रश्न थे। अब आगे बात करते हैं और क्या है। ध्यान से देखिए, सूत्र नंबर एक पर आइए। सूत्र नंबर एक में क्या दिखाई दिया आपको? आ ई उ, ये तीन हमारे मूल ह्रस्व स्वर है। उसके बाद हम बात कर रील र, ये भी ह्रस्व स्वर है, लेकिन इनकी गिनती उच्चारण के आधार पर नहीं होती है। यहां से लेके सूत्र नंबर एक से लेके सूत्र नंबर दो तक ध्यान से देखिए, आपको पांच ह्रस्व स्वर मिलेंगे।
क्या मिल रहे हैं हमें? ह्रस्व स्वर। ये उच्चारण के आधार पर आते हैं, ये उच्चारण के आधार पर नहीं आते हैं, इसलिए पांच ह्रस्व स्वर को अलग कर दिया। और इन्हीं दो सूत्र से मिलकर या इन्हीं दो सूत्रों के वर्णों से मिलकर बनती है आपकी दीर्घ स्वर संधि। उसके बाद आइए आप सूत्र नंबर तीन पर, इसमें ए और ओ दिखाई दे रहा है। ये ए और ओ गुण स्वर संधि में आता है, जबकि शुरुआत के दो किसमें आते हैं? दीर्घ स्वर संधि का निर्माण करते हैं। नंबर चार पर देखिए आई और औ, ये आपके वृद्धि स्वर संधि में आते हैं। और अगर हम एक से चार तक की बात करें तो सूत्र नंबर एक से चार तक हमें क्या मिल रहे हैं? स्वर। क्या मिल रहे हैं? स्वर। और ये आ से लेके चा तक है, इसीलिए स्वर को संस्कृत भाषा में अच कहा जाता है। क्या कहा जाता है? अच। क्या कहा जाएगा? अच। सूत्र नंबर एक से चार तक के वर्णों को क्या कहेंगे हम? अच। और अच क्यों कहेंगे? क्योंकि आ से लेके चा तक के वर्ण हैं। नंबर पांचवें सूत्र पर आइए, हम शुरुआत कहां से कर रहे हैं? हा से, और एंड कहां पर कर रहे हैं? ला पर। तो हा से लेके ला तक के वर्ण कहलाएंगे व्यंजन। इसीलिए व्यंजन को संस्कृत भाषा में हल भी कहा जाता है। ह ल क्या कहा जाता है? हल। अगर मैं यहां के और यहां के वर्ण भी जोड़ लूं तो यहां पर हा या व र ला भी जोड़ लें तो ये हो जाएंगे आपके सघोष वर्ण। कैसे वर्ण हो जाएंगे? सघोष वर्ण, जो वर्ग में नहीं है। इसके बाद ला देखें तो सूत्र नंबर छह में अलग से क्यों लिखा? सबसे कोमल वर्ण माना जाता है ला। सूत्र नंबर सात पर आइए, आपको मिलेगा नमंगणम। ये हर वर्ग का पांचवा अक्षर है, इन्हें हम नासिक के व्यंजन भी कहते हैं। फिर आइए झ भ य, ये सबसे कठोर वर्ण माने जाते हैं, और घ ड ध ये इससे कम कठोर है, लेकिन दोनों सूत्र को मिलाकर क्या बनते हैं? हर वर्ग का चौथा वर्ण बनता है। नंबर दस पर आइए, ज ब ग ड द, ज ब ग ड द ये हर वर्ग का तीसरा वर्ण है। नंबर आप ग्यारह और बारह पे जाइए, आपको हर वर्ग का पहला और दूसरा वर्ण मिलेगा, पहला और दूसरा वर्ण। नंबर तेरह पर जाइए, आपको तीनों शाह मिलेंगे साथ में, और नंबर तेरह और चौदह को शामिल कर दे तो ये हो जाएंगे ऊष्म व्यंजन। अर्थात इन वर्णों का महत्व बहुत ज्यादा है, बहुत ही घनिष्ठ महत्व इनका संस्कृत में होता है एक दूसरे से, इसीलिए आपको इनको याद करना जरूरी है। दोस्तों यहां से एक चीज और मिलेगी हमें, प्रत्याहार। क्या मिलेगा हमें? प्रत्याहार। प्रत्याहार का अर्थ होता है क्या? संक्षिप्त कर देना या सीमित कर देना। संक्षिप्त कर देना, संक्षिप्त कर देना।
ये प्रत्याहार का अर्थ बनेगा। अगर मैं कहूं कि सल प्रत्याहार में कितने वर्ण आएंगे तो क्या होगा? श श स ह। यहां पर सल बोलेंगे लेकिन उसको गिनेंगे नहीं। ये था हमारा प्रत्याहार। हमने देखा आरंभिक रूप से संस्कृत व्याकरण का सामान्य परिचय, उसका इतिहास प्रारंभिक रूप से, और हुआ क्या था, वर्णमाला किससे बनी, ये हमने देखा किसके माध्यम से, माहेश्वर सूत्र के माध्यम से। माहेश्वर सूत्रों की संख्या कितनी है? चौदह। माहेश्वर सूत्र को और किस नाम से जाना जाता है? उन्हें जाना जाता है माहेश्वर सूत्र को शिव सूत्र के नाम से। तो प्यारे दोस्तों, ये था संस्कृत व्याकरण के अंतर्गत आज हमारी कक्षा में माहेश्वर सूत्र का प्रारंभिक परिचय, और यही माहेश्वर सूत्र जो होंगे आपके लिए बनेंगे संस्कृत व्याकरण का आधार। तो मेरे साथ एक बार फिर से तेज आवाज में आपको क्या करना है, माहेश्वर सूत्र का दोहराव करना है और याद कर लेना है जब तक अगली कक्षा आपको ना मिले। तो दोस्तों एक बार जोर से और तेज आवाज मेरे साथ आपको बोलना है, साथ साथ घर पे आप क्लास देख रहे हो तो पहला सूत्र है आ ई ऊ ण, आ ई ऊ ण, री र क, ए ओ अंगा, ए ओ अंगा, ऐ औ च, ऐ औ च, ह य व र ट, ह य व र ट, ल ण, ल ण, नमंगणम। क्या होगा? नमंगणम। फिर आगे आएंगे झ भ य, झ भ य, घ ढ ध स, घ ढ ध स, ज ब ग ढ ध स, ज ब ग ढ ध स, ख फ छ ठ थ च ट त व, क प य, क प य, श श स र, श श स र और हल। क्या होगा? हल। तो प्यारे दोस्तों, आपको याद करना है माहेश्वर सूत्र और सीख जाना है संस्कृत को अच्छी तरह से। अगर आप मेरे साथ में कंटिन्यूटी में रहना चाहते हैं तो सबसे पहले माहेश्वर सूत्र याद कीजिए। दोस्तों, इतनी बातों के साथ मैं दिल से जय हिंद, जय भारत, धन्यवाद।